नमस्कार साथियों, मैं लव बैरागी आप सभी का स्वागत करता हूं कौटिल्य एकेडमी की तरफ से आज के सेशन में। मैं अक्सर आपके सामने करंट अफेयर्स के मुद्दों को लेकर या geography की मैपिंग क्लासेस को लेकर उपस्थित रहा हूं, परंतु आज का ये सेशन थोड़ा यूनिक होने वाला है, जरूरी और टू द पॉइंट होने वाला है कि आज हम बात करेंगे भूगोल विषय के सिलेबस के बारे में जो MPPSC के mains में प्रमुख भूमिका निभाता है। क्योंकि जनरली मैं क्लास में भी बच्चों को ये कहता हूं कि अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं MPPSC या यूपीएससी या किसी और एग्जामिनेशन की, तो आपकी डायरेक्शन सही है या गलत है, इस बात को दो ही चीज बता पाएंगी। दिशा सूचक यंत्र दो ही हैं आपके जीवन के, विद्यार्थी जीवन में, एक है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और दूसरा सिलेबस। और हम का मजे की बात है कि विद्यार्थी सब कुछ पढ़ लेता है, परंतु इन्हीं दोनों चीजों पर ध्यान नहीं लगाता। हमने यूपीएससी करना है, हमने MPPSC करना है, हमने पढ़ना चालू कर दिया और महीनों महीनों जाते हैं, हमको सिलेबस के बारे में सही जानकारी नहीं होती, हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कभी उठाए नहीं होते। तो वो गलती ना हो, इसलिए कौटिल्य एकेडमी के माध्यम से मैं आप तक ये बात पहुंचा रहा हूं और समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि क्या होने वाला है सिलेबस geography का। क्योंकि कुछ चीजें जो प्रत्यक्षता लिखी हुई हैं तो क्या उतना ही उतना पढ़ ले सर, पर्वत लिखा हुआ है, एग्जाम बताने वाला हूं मैं आपको, परंतु कुछ टॉपिक जो लिखे नहीं होते परंतु उनकी भूमिका ज्यादा है, वो हिडन टॉपिक्स हैं, तो उनका आशय क्या होगा, उन्हें कैसे कवर करें, आज ही क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं। एग्जाम्पल के लिए अपन पहले ही सेगमेंट में एंटर करते हैं कि geography के MPPSC का जब जीएस फर्स्ट पेपर आप देखोगे खंड बा में, तो उसमें एक शब्द लिखा हुआ है भूगोल यूनिट फर्स्ट, विश्व का भूगोल। ये सिलेबस का पहला पॉइंट है। प्रमुख भौतिक लक्षण जिसमें पर्वत, पठार, मैदान, नदी, झील, हिमनद आ रहे हैं। तो एक काम करते थे सर, पर्वत ही पढ़ना चालू करते सबसे पहले कि सिलेबस में तो पर्वत ही दिया गया है, परंतु ऐसा नहीं होगा। जब आप पर्वत पढ़ने जाओगे तो आपको कायदे के दो प्रमुख पर्वत की तो कहानी समझना ही पड़ेगी। एक का नाम है वलित पर्वत और दूसरा नाम है भ्रंश पर्वत। इनके अलावा भी पर्वत होते हैं, ज्वालामुखी पर्वत होता है, अवशिष्ट पर्वत होता है, संचित पर्वत होता है, सब अपन बात करेंगे। परंतु जैसे ही आप वलित पर्वत की बात करते हो, भ्रंश पर्वत की बात करते हो, इन दोनों की उत्पत्ति के आधार में एक नया और अलग टॉपिक है। उस टॉपिक का नाम है प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। परंतु वो तो यहां पर नहीं लिखा, फिजिकल geography में डायरेक्ट दे दिया गया है पर्वत, परंतु उसको समझने के लिए आपको किसको समझना अनिवार्य हो जाएगा, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी को समझना अनिवार्य हो जाएगा। इसलिए बोल रहा हूं मैं, सिलेबस में कई सारी चीज हिडन है, इसको समझना जरूरी है। अच्छा, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत को भी सही तरह से समझने से पहले आपको इसका आधार देखना पड़ेगा, और आधार निकल के आता है महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत में। किस सिद्धांत में भैया? महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। क्या होता है आपको क्लासेस में बताया जाएगा, परंतु एक जनरल बात अगर मैं आपको बताऊं बहुत आसान भाषा में, तुमको थोड़ा सा आश्चर्य लगेगा, सर ऐसा भी होता है क्या?
ये तुमको कई सारे महाद्वीप देखने मिल रहे हैं, सात महाद्वीप है पूरी दुनिया में। ये नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप, साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट, ये है यूरोप, ये है सबसे बड़ा एशिया, ये है अफ्रीका, अजीब अजीब तरह के नाम है, Uganda, Burundi, Rwanda, Tanzania, Kenya, वो समझ में नहीं आता। फिर ये है ऑस्ट्रेलिया तुम्हारा, ये है अंटार्कटिका, इसको श्वेत महाद्वीप कहते हैं क्योंकि बर्फ से जमा हुआ है। मैं अगर तुमको ये कहूं कि जितने भी महाद्वीप हैं ये पहले ऐसे अलग-अलग नहीं थे, आपस में जुड़े हुए थे। ये North America, South America, Africa, Europe, Bharat, Asia, सब ये जितने भी अलग-अलग देखने मिल रहे हैं सब आपस में जुड़े हुए थे क्षेत्र। तो आपको आश्चर्य होगा, और यही आश्चर्य को सॉल्व करा था एक सिद्धांत के माध्यम से, सिद्ध किया था वेगनर ने, नाम दिया था महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। तो इसको जब तुम पढ़ोगे तब तुम्हें थोड़ा प्लेट विवर्तनिकी के सिद्धांत की आधार संरचना समझ में आएगी। जब तुम प्लेट विवर्तनिकी के सिद्धांत पढ़ोगे तब तुम्हें समझ में आएगा भ्रंश पर्वत, वलित पर्वत, ये सब कहानी क्या होती है। क्लैरिटी इस जगह पे। साथ ही साथ इसी प्लेट विवर्तनिकी के सिद्धांत की आधार भूमिका में से एक शब्द और निकल के आता है, उसको हम बोलते हैं ज्वालामुखी। क्या बोलते हैं भैया? ज्वालामुखी। वोल्केनो का नाम आपने सुना होगा, वो लावा की लावा बाहर निकल रहा है, आपने कई सारी कार्टून्स में भी देखा होगा, अंदर का मेघमा लावा बाहर निकल रहा है, निकल रहा है, ज्वालामुखी। परंतु वो कैसे बन रहा है? हर जगह तो ज्वालामुखी नहीं है, क्योंकि तुमने जब भी देखा है हिमालय पर्वत, ये मैंने आपके सामने चित्र बनाया है हिमालय पर्वत, ये भी एक तरह का वलित पर्वत है, परंतु यहाँ पर एक को ज्वालामुखी नहीं देखने मिलेगा, एक को ज्वालामुखी कोई नहीं देखने मिलेगा। भूकंप आ जाएंगे यहाँ पर, भूस्खलन होगा, हिमस्खलन होगा, सब होगा, परंतु ज्वालामुखी देखने नहीं मिलेगा। क्यों? कुछ ना कुछ रीजन होंगे ज्वालामुखी की उत्पत्ति के लिए, वो यहाँ पर उपस्थित नहीं है। इस बात का आंसर कौन दे? तो आंसर देगा यही सिद्धांत जिसका नाम है प्लेट विवर्तनिकी के सिद्धांत। तो आपके सामने देखिए यहाँ पर पर्वत लिखा हुआ है, मैं अगर एक पॉइंट चेंज करूं तो यहाँ पर लिखा हुआ है प्रमुख भौगोलिक घटनाएं। प्रमुख भौगोलिक घटनाओं में यहाँ पर वॉल्केनिज्म की प्रोसेस है, ज्वालामुखी है, परंतु डायरेक्ट ज्वालामुखी समझ में नहीं आएगा। उसके लिए हमको वापस किसका सहारा लेना पड़ेगा? इसी सिद्धांत का सहारा लेना पड़ेगा, जो कि आपके सिलेबस में प्रत्यक्षता नहीं लिखा है, परंतु पढ़ना अनिवार्य है। समझ पा रहे हैं बात को? अच्छा, एक और शब्द यहाँ पर भौगोलिक घटनाओं में दिया गया है, भूकंप, अर्थक्वेक। अभी आया था, अभी कहां पर आया था? अभी जाओ आप तुर्की में। अब आपसे एक आध क्वेश्चन पूछ लेता हूं मैं, क्योंकि आप देख ही रहे तो थोड़ा सा इंटरेस्ट बना रहे वाली जगह पे। तुर्की कौन से महाद्वीप में आता है? पहला क्वेश्चन। तुर्की की राजधानी क्या है? दूसरा क्वेश्चन। और तुर्की के बारे में अगर आप थोड़ा सा वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ोगे तो आप एक शब्द सुन पाओगे, ओटोमन साम्राज्य। आपने नाम सुना होगा इस्तांबुल, आपने नाम सुना होगा कुस्तुनतुनिया। ये शब्द का संबंध अगर एक देश से देखा जा सकता है उसका नाम क्या है? तुर्की। वो खिलाफत आंदोलन का भी संबंध यहीं से था इनडायरेक्टली, अगर इतिहास में आप पढ़ा होगा तो। तो कहानी अभी तुर्की में बहुत खतरनाक भूकंप आया, हजारों लोग की जान भी गई, हजारों करोड़ों का इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पर चौपट हो गया, खराब हो गया, विध्वंस हो गया। तो सर भूकंप आता क्यों है? मतलब ऐसा थोड़ी ना मन हो गया तो आ गए, तुर्की में ही क्यों आया? कुछ ना कुछ तो घटना घट रही होगी जो हम नहीं देख पा रहे। और अगर नहीं देख पा रहे तो उसी घटना को समझने के लिए वापस हमको एक सिद्धांत का सहारा लेना पड़ेगा, नाम क्या है? प्लेट वर्तनिक सिद्धांत। तो आपके सिलेबस में कुछ टॉपिक डायरेक्ट लिखे हुए हैं, पर्वत लिखा हुआ है, पठार लिखा हुआ है, मैदान लिखा हुआ है, एग्जाम्पल के लिए ज्वालामुखी लिखा हुआ है, इवन सुनामी लिखा हुआ है। परंतु इन सभी टॉपिक को समझने के लिए आपको हिडन टॉपिक के बाद जाना पड़ेगा, प्लेट विवर्तनिक सिद्धांत। तब आपको फिर भूकंप समझ में जाएगा। भूकंप में क्या समझ में जाएगा भैया? भूकंप क्या होता है? पहला क्वेश्चन, भूकंप क्यों उत्पन्न हो रहा है? भूकंप कितने प्रकार के होते हैं? क्या भारत में भूकंप की संभावना अधिक है या कम है, या भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में भूकंप आते हैं? गुजरात में भी आया था 2001 में, आपको याद होगा। हिमालय क्षेत्र में भूकंप ज्यादा आते हैं या कम आते हैं? क्या दक्षिण भारत में भूकंप आते हैं? और भूकंप मापने की कौन-कौन सी विधियां हैं? एक का नाम सुना होगा रिक्टर स्केल, एक का नाम सुना होगा मर्केली स्केल। क्या भारत की एक और विधि होती है, उसको अपन बोलते हैं एम एस के सिक्सटी फोर। ये स्केल कौन सा है जो भूकंप को मापता है भारत में? ये सारे के सारे क्वेश्चंस किसके अंदर में निकल के आते हैं? इस छोटे से शब्द लिखा हुआ है केवल अर्थक्वेक, पढ़ लो। पृथ्वी पर उत्पन्न कंपन को भूकंप कहते हैं। इतना सा पढ़ना है क्या? नहीं भाई, आपको हिडन चीज भी तो देखना पड़ेगी। चलिए फिर एक और शब्द पर नजर डालते हैं, नाम लिखा हुआ है यहाँ पर सुनामी। सुनामी क्या होती है? आपसे ही मैं पूछूं तो आपने सुना हो जापान में आई थी सर, या अंडमान निकोबार, इंडोनेशिया, इन क्षेत्रों पर प्रभाव डाला था दो हज़ार चार पांच के आसपास में, छह के आसपास में। सुनामी एक ऐसी घटना है जो महासागर संबंधित है। जब महासागर में बड़ी-बड़ी लहरें, धाराएं उत्पन्न होती हैं, उसको अपन सुनामी कहते हैं। बड़ी-बड़ी महान लहरें क्या बोलते हैं उसको? सुनामी। अब क्यों उत्पन्न हो रही है? सुनामी का कारण क्या है? भूकंप। जब मैं आपको क्लास में बताऊंगा, अच्छा एक इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि कौटिल्य एकेडमी 16 अगस्त से एक नया बैच लॉन्च कर रही है, ऑनलाइन बैच होने वाला है, नाम होगा मंजिल MPPSC स्पेशल ऑनलाइन बैच। क्योंकि prelims और mains बड़े वास्ट सिलेबस इनका है, या तो हम prelims अलग पढ़ लेते हैं, mains अलग पढ़ लेते हैं, समस्या आती है दोनों को कैसे कंबाइन करके कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी करें। तो फिर कौटिल्य एकेडमी ने क्या करा, एक साल का कोर्स लॉन्च हमने करा, वही फैकल्टी पढ़ाएंगे जो एकेडमी में ऑफलाइन में पढ़ाते हैं, मतलब सीनियर फैकल्टी। एक साल में आपका prelims और mains दोनों कवर हो जाएगा। मंजिल बैच उसका नाम है। अगर आपको ज्वाइन करना है तो जो डिस्क्रिप्शन नीचे लिया गया है उस पर कॉल करके बात कर सकते हैं। कौटिल्य एकेडमी का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, नीचे लिंक दी गई होगी, तो अपन जुड़ेंगे और बात समझेंगे। क्या समझेंगे कि सुनामी का जो महत्वपूर्ण रीजन है वो क्या है? भूकंप है। अब भूकंप के बारे में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो कि भूकंप कहां कहां पर आएंगे, किस प्रकार के आएंगे, किसकी तीव्रता अधिक होगी, किसकी तीव्रता कम होगी। अगर वह भूकंप समुद्र में है और उच्च तीव्रता का है तो क्या ला सकता है? सुनामी ला सकता है। मतलब आप समझ पा रहे हो ये सिलेबस के जितने भी टॉपिक है वो सब इंटरलिंक्ड हैं। आप भूकंप अलग से नहीं पढ़ सकते, आप पर्वत अलग से नहीं पढ़ सकते, आप सुनामी अलग से नहीं पढ़ सकते। आपको हर चीज का बेसिक नॉलेज होना चाहिए ताकि आप इन सारे शब्दों को, इन सारे सिलेबस को एक इंटीग्रेशन के साथ में देख पाओ। और मैं फिर कहता हूं, उसको जो geography समझ में आ जाएगा जिसने इन विषयों को, इन टॉपिक को इंट्रीगेशन करना स्टार्ट कर दिया अपने दिमाग में, ठीक है। एक और शब्द निकल के आ रहा है यहाँ पर, चक्रवात। अब केवल चक्रवात यहाँ पर दिया हुआ है, समझिएगा, विश्व के भूगोल का जो पहला आपका इकाई है उसमें पहला भौतिक घटनाओं में चक्रवात दिया है। अब चक्रवात को ऐसा देखो, चक्र चक्र चल रहा है, चक्र चल रहा है, ये देखो ऐसे ऐसे उठ रहा है। अरे क्यों आता है चक्रवात? चक्र का मतलब होता है चक्रीय गति, वात का मतलब होता है वायु। ऐसी वायु जो लगातार मात्रा में घूम के अंदर गमन करती है उसको अपन बोलते हैं चक्रवाती घटना। परंतु ये हवा, पवन, वो क्या होती है? पवन की उत्पत्ति क्यों हो रही है? वायु दाब क्या होता है? और वायुदाब का संबंध एक मंडल से जिसको अपन बोलते हैं वायुमंडल, तो वायुमंडल क्या होता है? इन सभी के बारे में जब आप जानोगे तब आपको कहानी के समझ में आएगी भैया चक्रवात की। तो इसमें केवल क्या लिखा हुआ है? चक्रवात। दो प्रकार के होते हैं, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, शीतोष्णकटिबंधीय चक्रवात। समझ में आएंगे ही नहीं जब तक आप इसको बेसिक रूप से कवर ना करोगे। तो चक्रवात आपको प्रत्यक्ष दिख रहा है, परंतु इसके पीछे छुपे हुए सारे शब्द जो मैं आपके यहाँ बोल चुका हूं, पवन, वायुदाब, वायुदाब पेटियां, वायुमंडल, वायुमंडल की परतें, ये सब कैसे टॉपिक है, हिडन टॉपिक है चक्रवात को समझने के लिए। क्लैरिटी इस जगह पे। वैसे ही अगर एक वापस पीछे तरफ में अगर करूं तो यहां पर शब्द दिया गया है नदियों के बारे में, झील के बारे में, ग्लेशियर के बारे में। अब इन चीजों को भी अपन दो भागों में तोड़ के देख सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए नदियां पृथ्वी के ऊपर में जल मंडल का प्रमुख उदाहरण है। मेरी बात को गौर सुनिएगा सभी लोग जो geography को कीन ऑब्जर्वेशन के साथ में समझना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। पृथ्वी पे तीन ही मंडल हैं और तीनों मंडलों का अध्ययन करना इवेंचुअली geography है। आप लोग पूछे what is geography? Geography, geo का मतलब पृथ्वी, ग्राफी मतलब विवरण करना, उसके बारे में जानना, उसका वर्णन करना। और पृथ्वी किससे मिलकर बनी है? तो तीन मंडल हैं, एक है स्थल मंडल, एक है जल मंडल और एक का नाम है क्या? वायुमंडल। तो इवेंचुअली इन तीनों के बारे में जान लो। किसके बारे में जान लोगे? geography के बारे में जान लोगे। स्थल मंडल में क्या आ रहा है? अभी बात कर चुका हूं मैं। पर्वत, पठार कहां पर है? स्थल मंडल पर। मैदान कैसे बन रहे हैं, कितने प्रकार के होते हैं? गंगा का मैदान, सिंधु का मैदान किसने बनाया, कैसा बनाया? चाइना में एक लोएस का मैदान है, वो क्या अलग होता है क्या सर? हाँ ऑफकोर्स होता है। हमारा जो गंगा का मैदान है नदियों ने बनाया, लोएस का मैदान वायु के अपरदन के कारण बना हुआ है। स्थल मंडल का अध्ययन हो गया। जलमंडल का अध्ययन, कितने समुद्र हैं? अभी एग्जाम्पल के लिए पहली बात कर लेते हैं अपन, जल्दी से जाओ। अभी मैं आपको बेच के अंदर में तो बहुत आराम से डेप्थ में पढ़ाऊंगा, अभी ध्यान से देखिएगा। कितने हैं आपके सामने? एक ये दुनिया का सबसे बड़ा महासागर पैसिफिक ओशियन, ये बीच में एस आकार का पाया जा रहा है अटलांटिक ओशियन। भारत के पास में है, भारत के नाम से ही फेमस हो गया, मतलब इंडिया के नाम से फेमस हो गया इंडियन ओशियन, हिंद महासागर। ऊपर की तरफ है एक आर्कटिक महासागर, और हमने फिर भैया एक नया बना दिया कि सबके दक्षिण दक्षिण क्षेत्र जोड़ लो, ये हो गया सदर्न ओशियन, इसको अंटार्कटिकन ओशियन भी कहा जाता है।
तो कहानी है महासागर के बारे में जानो, महासागर के अलावा नदियों के बारे में जानो, झीलों के बारे में जानो, तो कौन सा अध्ययन हो गया? जलमंडल का अध्ययन हो गया। अब इसको भी अपन क्लासिफाइड कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर शब्द जुड़ा हुआ है विश्व का भूगोल। यहाँ पर अभी भारत का शब्द नहीं आया है, यूनिट सेकंड के तरफ में भारत का आएगा। तो एक काम करेंगे अपन, अपन जाएंगे दुनिया के सभी प्रमुख महाद्वीपों में, सातों महाद्वीप में अपन जाएंगे। उन महाद्वीपों में कौन-कौन सी प्रमुख नदियां हैं। उदाहरण के लिए अभी क्वेश्चन आया आपके mppsc में आया है अरल सागर के बारे में। कौन सागर के बारे में? अरल सागर। और अरल सागर वास्तव में एक तरह की क्या है? झील है। और अपन रटने वाली बात नहीं कर रहे हैं, हवा में बात नहीं कर रहे हैं, अपन बहुत टू द पॉइंट बात कर रहे हैं कि जो आपका क्वेश्चन आया है इस बार, देखिए ध्यान से, अरल सागर क्यों सूखती जा रही है, लवणीय मृत्यु से क्यों बोल रहे हैं, कहानी कहानी देखते रहना। तो अरल सागर एक तरह की झील है, तो इसकी लोकेशन बताना जरूरी है कि भैया कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के मध्य में पाई जा रही है। क्यों सूख रही है? क्योंकि इसमें दो नदी आकर गिर रही थी, एक का नाम है आमू दरिया और सिर दरिया। तो आ गया मामला, नदियों का पॉइंट भी कवर हो रहा है, अरल सागर झील भी कवर हो रही है, और इन दोनों से हमारा जलमंडल कवर हो रहा है, और जलमंडल से भूगोल कवर हो रहा है। तो हमको दुनिया के अधिकांश जो महाद्वीप हैं उनकी महत्वपूर्ण नदियों के बारे में बात करेंगे। अभी एक आध नाम लेता हूं, अगर आपको पता होगा तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कि ये यहाँ पर है। बताओ मेरे को डेन्यूब नदी कहाँ पर है, पहला एक पॉइंट। अमेजन नदी के बारे में बताओ, अमेजन नदी कहाँ पर है। मिसिसिपी का नाम सुना होगा तुमने, मिसिसिपी पंजाकार डेल्टा बनाती है, दुनिया का सबसे बड़ा पंजाकार डेल्टा बनता है। एक और है नील नदी, दुनिया की सबसे लंबी नदी कहाँ पर है बताओ। और चाइना में एक यांगसी नदी है, हांगो नदी है, और फिर ब्रह्मपुत्र गंगा को तुम जानते ही हो। ये कई सारी नदियां हैं जो अलग-अलग महाद्वीपों से अपना संबंध रख रही हैं। एक एक महाद्वीप के एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर ले लिया, ऑस्ट्रेलिया का एक आध छोड़ दो, मरले डार्लिंग वहां पर पाई जा रही नदी। तो महाद्वीपों का मैपिंग के साथ अध्ययन करना, ये शब्द बड़ा अच्छे से इंट्रोड्यूस कर रहा हूं कि पूरा का पूरा सिलेबस तुम्हारा मैपिंग पे टिका हुआ है भैया। मैपिंग मतलब क्या, महाद्वीपों में जाओ, अलग-अलग महाद्वीपों में, तो वहां की नदियां, झीलें, वहां पर पाए जाने वाले पर-, पर्वत, वहां पर पाए जाने वाले पठार, मैदान, इन सभी का अध्ययन करना पड़ेगा। पहले जानेंगे इसका बेसिक को कि कैसे बनते हैं और फिर कहां कहां है। इन दोनों को जब समर्ज करके पढ़ोगे तब geography के तुम्हारे mains के और prelims के आंसर बनेंगे, क्योंकि prelims फैक्चुअल है, prelims डायरेक्ट आएगा भैया कि भैया ऑरेंज नदी कहां पर बहती है, किन किन जगह पे बहती है, विक्टोरिया जलप्रपात कहां पर अवस्थित है, विक्टोरिया झील कहां पर अवस्थित है। और तुमको पता होगा विक्टोरिया जलप्रपात, विक्टोरिया झील दोनों अलग अलग है, हैं दोनों अफ्रीका में, परंतु दोनों का लॉजिक अलग अलग, दोनों का काम अलग अलग है। आ गई कहानी समझ में? तो इस पूरे विश्व के भूगोल के दो पार्ट हैं। एक वो पार्ट जिसमें हम बेसिक सिद्धांतों के बारे में जानेंगे कि पर्वत कैसे बना, ज्वालामुखी कैसे बना, भूकंप क्या होता है, भूस्खलन हिमस्खलन क्या होते हैं, सुनामी क्या होती है, चक्रवात क्या होते हैं, और फिर इस, इन सभी चीजों को अप्लाई करना है हमें अलग-अलग महाद्वीपों पर। और जैसे तुम अप्लाई करना सीख जाओगे तो तुम्हारे ये जितने भी शब्द लिखे हुए हैं भौतिक घटना वाले, ये सारी की सारी चीज क्या हो जाएगी भैया, कवर हो जाएगी।
अगर आगे बात करूं तो इसी विश्व को जब समझेंगे हम तो अभी तक अपने सामने आ गई बात स्थलमंडल की, जलमंडल की। अब थोड़ा वायुमंडल में वो चक्रवात वाले को पॉइंट को उठा लो, वो चक्रवात वाले पॉइंट को वहां पर मत रहने दो, कहते तू हमारे साथ आ जा। जैसे ही अपने साथ में जाएंगे तो अपन इंटर करेंगे विश्व के भूगोल के अंदर में कि भैया काम करते हैं अपन, जनरली पहले वायुमंडल समझ लेते हैं, फिर देखेंगे ये भारत का है, विश्व का है, अलग अलग सेग्रीगेट कर देंगे। तो वायुमंडल के अंदर में वायुमंडल की परतें, मौसम, और मौसम का बड़ा भाई क्या होता है, जलवायु। ये देखो शब्द लिखा हुआ है ना, जलवायु एवं ऋतु, क्या होता है इन दोनों का मतलब समझो एक बार जल्दी से। किसी क्षेत्र में कम समय के लिए तापमान और वर्षा जैसे वायुमंडलीय कारकों का जो कम समय के लिए प्रभाव पड़ता है उसको हम कहते हैं ऋतु या मौसम। ये चेंज हो जाएगी, हर तीन महीने में, चार महीने में चेंज हो जाएगी। अभी बरसात का समय चल रहा है, अभी दिसंबर अक्टूबर में जाओगे, नवंबर में जाओगे तो तुमको सर्दी लगेगी, अप्रैल मई में जाओगे तो गर्मी लगेगी। चेंज हो रहा है ना, मौसम है, कम समय के लिए प्रभाव। परंतु जब ताप वर्षा का लंबे समय तक के लिए प्रभाव हो जाए तो उसको क्या बोलेंगे, जलवायु। बड़ा भाई है जलवायु, छोटा भाई है कौन, ऋतु। क्लैरिटी है। और दोनों का संबंध किससे है, वायुमंडल। मैंने कहा बोला वायुमंडलीय कारक, वर्षा और ताप दोनों के दोनों वायुमंडल संबंध रखते हैं अपना। तो कहानी निकल के आ रही है फिर शब्द आ गया सर वर्षा, तो वर्षा क्या होती है? तो वर्षा के और कुछ शब्द नहीं लिखा हुआ है, देखो यहां पर लिखा वर्षा का वितरण, परंतु वर्षा को क्या बिना तुम बादल को समझे पढ़ लोगे क्या? बादल, बादलों के प्रकार पढ़ना पड़ेंगे। डब्ल्यू एम ओ ने अलग अलग कैटेगरी में बादलों को बांट के रखा है, वर्षाप, कपासी बादल। अभी काम करो, अभी तो मौसम भी वर्षा का हो रहा है, आज से दो दिन से तो नहीं हुई है। वायुमंडल में हवा में देखना कभी, वायुमंडल में देखना कभी बादलों को, काले कलर के बादल दिखेंगे, फिर एक बादल जो एक स्तर के रूप में देखने मिलेंगे, और एक रुई के डल्लों के समान दिखेंगे, और बहुत ऊपर देखेंगे पक्षी की आकृति के। इन सभी के अलग अलग नाम है, पक्षाभ बादल, स्तरी बादल, कपासी बादल, वर्षा बादल, सबका अलग अलग विशेषता लॉजिक है। जब बादल को समझोगे तभी यही बादल तो क्या करवाते हैं, वर्षा करवाते हैं। परंतु मजे की बात है, बादल भी समझ में नहीं आएगा जब तक तुम आर्द्रता नहीं पढ़ोगे। आर्द्रता पढ़ना जरूरी है। आर्द्रता तीन प्रकार की होती है, विशिष्ट आर्द्रता, सापेक्ष आर्द्रता, निरपेक्ष आर्द्रता। अब आर्द्रता क्या होती है सर? भैया जलवाष्प, जलवाष्प की कहानी है इसमें। अभी जलवाष्प क्या होगा तो पढ़ो फिर वही जल चक्र वाली कहानी। मतलब जब वायुमंडल में जल चक्र को समझोगे, जलवाष्प को समझोगे, आर्द्रता को समझोगे, तब बादल समझ में आएगा, तब वर्षा समझ में आएगी। फिर वर्षा कितने प्रकार की होती है? तो तीन प्रकार की होती है। कौन कौन से प्रकार, मैं नाम गिना रहा हूं, सोचते जाना, ठीक है। मैं केवल आपके दिमाग में आपका वो बनाने का प्रयास कर रहा हूं कि आपका थॉट कैसे बन पाए सिलेबस को लेके।
पर्वतों के कारण होने वाली वर्षा पर्वतीय वर्षा। एक होती है संवहनी वर्षा, जीरो डिग्री के आसपास होती है ये। एक होती है चक्रवाती वर्षा। अब चक्रवात जुड़ गया इसमें, बोला ना मैंने सब इंटरलिंक है। पर्वत टॉपिक अलग पढ़ लिया, पर्वत का वर्षा के साथ में एक योगदान होगा तो बोल देंगे पर्वतीय वर्षा। चक्रवात की कहानी अपन ने देख ली, चक्रवाती वर्षा। एक होती है संवहनी वर्षा। तो वर्षा के तीन प्रकारों को समझेंगे और फिर देखेंगे दुनिया में कहाँ कहाँ पर वर्षा का कैसा वितरण है भैया। और यही वर्षा का वितरण दुनिया में जलवायु प्रदेश को बना देगा, जिनमें से एक व्यक्ति का नाम निकल के आता है कोपेन। सुना होगा आपने नाम कोपेन। कोपेन का जलवायु क्लासिफिकेशन, वो एबीसीडी करके इसने अलग अलग वर्गीकरण करा है। बात करूंगा मैं आराम से, बहुत जरूरी, सबसे जरूरी अगर mains में कुछ कहानी है तो वो जलवायु प्रदेश की है, कोपेन और बाकी लोग का जो क्लासिफिकेशन होता है। और एक नया करंट अफेयर्स का विषय इसमें जुड़ा हुआ है, इसका नाम है जलवायु परिवर्तन। ये इन्वायरमेंट का पॉइंट था, ये पर्यावरण में आप लोग पढ़ोगे, परंतु मैं इसको जरूर बताऊंगा आपको क्लास में। जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज। अरे अभी तुमने नाम सुना होगा पेरिस जलवायु समझौता, सुना है कि नहीं सुना? पेरिस जलवायु समझौता 2015 में हुआ, 2020 से लेकर 30 तक। यही है जो दुनिया के तापमान को भैया 2 डिग्री सेंटीग्रेड से नहीं बढ़ने देना चाहता, नहीं तो ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगी, बर्फ पिघल जाएंगी, द्वीप जलमग्न हो जाएंगे और दुनिया की तो समस्या आएगी, समस्या आएगी। पेरिस समझौता अभी कॉप 27, अभी होने वाला है कॉप 28। ये क्या होते हैं कॉप, ये सारी की सारी कहानी किसमें आएगी भैया? जलवायु परिवर्तन में। तो इनको समझने के लिए फिर ग्रीन हाउस गैस का सहारा लेना पड़ेगा। लिखा नहीं है ग्रीन हाउस गैस, पढ़ना जरूर पड़ेगा। ग्रीन हाउस गैस क्या होती है? CO2 एक तरह की ग्रीन हाउस गैस है क्या सर? अगर है तो क्यों है, सब बारे में जानना पड़ेगा। ये सिलेबस है। जैसे जैसे आप एक परत दर परत चीजें निकालते जा रहे हो, अच्छा इसका मतलब ये, इसका मतलब ये, इसका मतलब ये, तो गहराई में आप सिलेबस को समझ पाओगे और फिर क्वेश्चन आपको यहीं कहीं से देखने मिलेंगे, ठीक है। तो ये जलवायु, वायुमंडल को पढ़ोगे तो फिर अब जलवायु को विश्व की जलवायु, जैसे कि क्या यूरोप में चले जाओगे तुम, यूरोप में तुमको एक नया नाम देखने मिलेगा और बड़ा ही अलग ही पूरा सेगमेंट चलता है, उसका नाम है भूमध्य सागरी जलवायु। भूमध्य सागर, तुमको पता होगा भूमध्य सागर कहाँ पर अवस्थित है, अगर नहीं पता तो ये मेरे पास में मैप है, इसमें एक बार देख लो। ये वाला जो क्षेत्र है, ये वाला, ये वाला क्षेत्र, इसको बोलते हैं भूमध्य सागर, भूमध्य सागर, मेडिटेरियन सी। और भूमध्य सागर के आसपास के जो क्षेत्र हैं, ये क्षेत्र, इनमें पाई जाती है भूमध्य सागरीय जलवायु। और मजे की बात है, यहाँ पर सर्दी में वर्षा होती है, गर्मी में पानी नहीं गिरता यहाँ पर, उल्टा काम है यहाँ पर। अंगूर की खेती होती है यहाँ पर, रसदार फलों की खेती, अंगूर स्पेशली। और एक क्वेश्चन भी आया था prelims में थोड़े एक, एक साल पहले उसमें कि ट्रक फार्मिंग का संबंध किससे है?
ट्रक फॉर्मिंग का संबंध और किसी भी कहानी में नहीं लिखा था, परंतु बताया गया था क्योंकि ये यहाँ पर रसदार फलों की खेती होती है तो फलों को पहुँचाने के लिए मार्केट में भर भर के ट्रक भेजे जाते हैं, तो नाम पड़ गया ट्रक फॉर्मिंग। जलवायु से क्वेश्चन आया है तो यहाँ पर जलवायु पाई जा रही है कौन सी? भूमध्य सागर, भूमध्य सागरी जलवायु पाई रही है। अच्छा, ये ध्रुवों पर, ये ध्रुवों पर क्या भूमध्य सागरी जलवायु पाई जाएगी? यहाँ पर टुंड्रा जलवायु होगी। रूस के इस क्षेत्र में टेगा जलवायु होगी। आपको अमेरिका और कनाडा के बीच में स्टेपी तुल्य जलवायु देखने मिलेगी। यहाँ पर आपको सूडान तुल्य जलवायु देखने मिलेगी। यहाँ पर आपको विषुवत रेखीय जलवायु देखने मिलेगी, जहाँ पर अमेजन के जंगल पाए जा रहे हैं। अमेजन के घने जंगल जिन्हें पृथ्वी के फेफड़े कहते हैं, याद होगा आपको, पृथ्वी के फेफड़े कहते हैं। कौन सी जलवायु है यहाँ पर? विषुवत रेखीय जलवायु। विषुवत रेखीय जहाँ पर का तापमान सर्वाधिक होता है, वर्षा सर्वाधिक होती है, रोज वर्षा होती है यहाँ पर, इसलिए बोलते हैं इसको दो बजे वाली वर्षा। हर रोज वर्षा हो रही है। एक ऐसी जगह जहाँ पर यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग पूछते हैं यूपीएससी भी, कि आप एक ऐसी जगह से जा रहे हैं जहां पर सारी चीज हरी भरी है, बहुत ज्यादा मात्रा में वहां पर हरियाली है, जैविकता की सघनता है, और आप देखते हो कि वहां पर रोज दो बजे के आसपास में वर्षा होती है। बताइए आप कौन से जलवायु क्षेत्र में हैं? स्टेपी तुल्य जलवायु क्षेत्र में, भूमध्य सागर में है, टुंड्रा जलवायु क्षेत्र में कि विषुवत रेखीय? तो आंसर क्या था? विषुवत रेखीय जलवायु क्षेत्र में। इसको टू ओक्लॉक फॉर्मिंग रेनफॉल भी बोलते हैं। मजेदार है ना कि नहीं है? कब समझ में आएगा? जब आप उसके होल कॉन्सेप्ट को, कॉम्प्रिहेंसिव कॉन्सेप्ट को समझ पाएंगे। तो ये रहा आपके सामने जो मैं आपको बात कर रहा था कि यूनिट फर्स्ट में जो आपके सामने शब्द दिए हैं, परंतु इनके कई सारे बीच में हिडन तत्व शामिल हैं जिनको हमको समझना पड़ेगा, देखना पड़ेगा अलग-अलग चीजों में जाके। अब जो चीज अभी हमने फिजिकली रूप से देखी, प्राकृतिक रूप से देखी, भौगोलिक रूप से देखी, पर्वतों को, इन चीजों को, अब कुछ मत करो, उनको एक बार तो कॉन्सेप्ट समझ गए पर्वत कैसे बनता है। अब ऐसा नहीं कि भारत में पर्वत अलग तरह से बनेंगे, ऐसा नहीं है। हिमालय पर्वत जो है तुम्हारा, ये वाला हिमालय पर्वत, हिमालय पर्वत वलित पर्वत है, तो वलित पर्वत वैसे ही बनेगा जैसे कि रॉकी बना था। एग्जाम्पल के लिए देखो ध्यान से, वापस आते हैं मैपिंग पे, क्योंकि मेरा जो बैच का मेन मोटो होता है, मैं ऑफलाइन में पढ़ाऊं या ऑनलाइन में, मेरा मुख्य उद्देश्य होता है कि मैं मैपिंग को बेस बना के पढ़ाऊं, क्योंकि उसमें इंटरेस्ट बना होता है और उसमें आप रटना नहीं पड़ता है आपको। जब आप देखोगे इस वाली जगह पर, यहाँ पर आपको देखने मिलेगा कौन सा पर्वत, आपको देखने मिलेगा रॉकी पर्वत, वो सलाम रॉकी भाई केजी वाला नहीं, रॉकी पर्वत ही नाम है। यहाँ पर देखने मिलेगा एंडीज पर्वत, यहाँ पर देखने मिलेगा एटलस पर्वत, ये तुमको देखने मिलेगा हिमालय पर्वत। और ये सारे के सारे पर्वत कैसे हैं? वलित पर्वत के एग्जाम्पल है। तो वलित पर्वतों के लिए मैंने कौन सा टॉपिक पढ़ाना है तुम्हें? प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत पढ़ाना है। और जैसे ही तुमने प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत पढ़ लिया, तुम्हें अलग-अलग नहीं पढ़ना पड़ेगा। अब इंडियन geography में जाकर जब मैं बोल रहा हूं कि पर्वत को पढ़ाऊंगा तो मैं अलग से पढ़ा रहा हूं, नहीं, उसी कॉन्सेप्ट को अपन को हिमालय के ऊपर में अप्लाई करना है।
कैसे बना? तो यूरेशियन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट के आपस में टकराने से बना, अभी सारी प्लेट सीमा के कारण बना, वही वाली बात आ गई। पठार, भारत में तो कई सारे पठार हैं, दक्कन का पठार हो गया, छोटा नागपुर का पठार हो गया, अपना मालवा का पठार हो गया, पठारों की संरचना, पठारों की प्रकृति, इन सभी का महत्व, क्योंकि पठार, अब भारत में तो एक शब्द बड़ा ही फेमस है, प्रायद्वीपीय पठार। इतने पठार हैं कि तुम नाम सुन सुन के थक जाओगे। चलो मैं सुनाता हूँ, तुम सुनो। मेवाड़ का पठार, मध्य भारत का पठार, बुंदेलखंड का पठार, बघेलखंड का पठार, मालवा का पठार, दक्कन का पठार। दक्कन के पठार में भी अलग अलग भाग, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, इनका अलग अलग पठार, ठीक है। फिर एक काम करो, चले जाओ वहां पर छोटा नागपुर का पठार। अब चले जाओ कहां पर, असम की तरफ चले जाओ, कार्बी आंगलोंग का पठार, मेघालय का पठार, इतने सारे पठार ही पठार है भारत में। पठारी प्रायद्वीप पठार बड़ा क्षेत्र आ गया। इनकी विशेषता क्या है? यहाँ पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जा रहे हैं खनिज। अभी आगे पॉइंट आने वाला है खनिज का, देखो अभी इस शब्द को याद रखना, अभी बाद में वापस यूज करूंगा। इन पठारी क्षेत्र में बहुत सारे खनिज पाए जा रहे हैं। किसी के पास में लोहा पाया जा रहा है, किसी के पास में कोयला पाया जा रहा है, किसी के पास मैंगनीज है, किसी अलग अलग चीजें पाई जा रही हैं। खनिजों का महत्व है। एक टॉपिक तुमने पढ़ लिया, इसका भी यूज बाद में होगा। अच्छा, भारत का मैदान वही गंगा के द्वारा बना, सिंधु के द्वारा बना, ब्रह्मपुत्र के द्वारा बना। इसमें भी भाग है, भाभर, बाबर नहीं, बाबर ने जो आक्रमण किया था वो नहीं, भाभर, तराई, खादर और बांगर। अब मैदान का महत्व काय के लिए होगा? कृषि के लिए होगा। तो जब मैं तुमको आर्थिक भूगोल पढ़ाऊंगा, ये तो जब कौन सा चल रहा है, प्राकृतिक भूगोल चल रहा है, जब आर्थिक भूगोल पढ़ाऊंगा तो कृषि, आर्थिक भूगोल में क्या, खनिज उद्योग, ये सारी चीज वहां पर काम आएंगी। परंतु लेना देना किससे है? लेना देना भैया फिजिकल geography से है। यही हम नहीं समझ पाते हैं। हम क्या करते हैं, आर्थिक भूगोल अलग पढ़ेंगे, मानव भूगोल अलग पढ़ेंगे और फिजिकल geography अलग पढ़ेंगे। ऐसा नहीं होता। फिजिकल geography तुम पढ़ोगे तो इसी को आधार बनाकर मानव ने अपने आर्थिक गतिविधियों को बढ़ाया और उसके नाम पड़ गया आर्थिक भूगोल, जिसमें खेती कर रहे हो तुम, जिसमें परिवहन कर रहे हो तुम, जिसमें पर्यटन कर रहे हो तुम, जिसमें उद्योग लगा रहे हो तुम। क्लैरिटी है? तो भारत में नदियां भी होंगी, वही सेम कहानी। अपवाह तंत्र, इसको सामान्य भाषा में बोल सकता हूं अपवाह तंत्र। अब इसमें केवल लिखा हुआ नदियां, थोड़ा डेप्थ में बात करूं क्या, समझना इस बात को। नदियां बहुत प्रकार की हैं, अलग अलग पैटर्न है उनके। एक होता है अभिकेंद्रिक पैटर्न, एक होता है अपकेंद्री पैटर्न, एक आता है धुमाकृतिक पैटर्न, वृक्ष की पत्तियों के आकार का, एक होता है सामांतर, एक होता है समकोण, अलग अलग प्रकार के पैटर्न है। एक होता है अध्यारोपित नदी, एक होती है पूर्ववर्ती नदी, एक होती है अनुवर्ती नदी। क्या मतलब है सर इनका, समझेंगे। भारत की नदियों को बांटा गया है हिमालय नदियों में, प्रायद्वीपीय नदियों में। क्यों बांटा गया है? किसी किसी में पानी ग्लेशियर से प्राप्त हो रहा है। अच्छा, नदियों का संबंध ग्लेशियर से भी है, जितना ऊंचा, अच्छा ग्लेशियर का संबंध पर्वत से भी है। तीनों शब्दों के बीच में भी इंटरलिंकेशन है। ये ये समझ कब विकसित होगी? जब आपके पास बहुत गहन अध्ययन होगा कि पर्वत की जो ऊंचाई है, ऊंची जगह पर ग्लेशियर पाए जाएंगे, जैसे सियाचिन ग्लेशियर का नाम सुना होगा, गंगा नदी गंगोत्री ग्लेशियर, यमुना नदी यमुनोत्री ग्लेशियर सुना ही होगा ना। तो पर्वत पे ग्लेशियर, ग्लेशियर से नदी, ये तो शायरी बन गई यार, ये तो शायरी बन गई ये तो। पर्वत पर ग्लेशियर, ग्लेशियर पे नदियां, सबका अपना अपना संबंध है। और यह ग्लेशियर कई सारी झीलों के कारण, झीलों का निर्माण भी करते हैं अलग-अलग दुनिया के अलग-अलग क्षेत्रों में। इनका एक इंटरलिंकेशन है, सबके बारे में बात करेंगे, मैपिंग के साथ बात करेंगे, ठीक है। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि मिस मत करिएगा। बहुत कम फीस रखी गई है, मात्र बारह हजार पाँच सौ फीस है एक साल की। prelims और mains दोनों कवर होगा, टेस्ट सीरीज भी फ्री मिल रही है उसमें। तो प्रयास करिएगा कि अधिकांश लोग इसमें, इस बैच में एडमिशन लें। और जो भी तकनीकी आपको जानकारी चाहिए तो कॉल आपके सामने नंबर दिए गए, कॉल बात के बात करेंगे कि सर कैसे हमको एडमिशन लेना है, एप्लीकेशन कौन सा डाउनलोड करना है, कौन कौन किस किस स्तर पे बात। हाँ, एक मज़ेदार बात यह है कि इसमें कई सारे टॉपर्स भी आपको आके पढ़ाएंगे, मतलब जो अलग-अलग विषय के विशेषज्ञ हैं टॉपर्स, जिनका अच्छा पोर्शन होगा वो आपको पढ़ाएंगे, आपको पर्सनल गाइडेंस देंगे कि यार mains कैसे कवर करना है, चीज़ें कैसे करना है, ठीक है। सेम जो जलवायु हमने वैश्विक स्तर पे देखी थी, अब भारत के लेवल पर जाओ। भारत की जलवायु का नाम है उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु। हमको तो नहीं पता सर मानसून का मतलब क्या होता है, और मानसून का मतलब अगर हमको नहीं पता तो मानसून हवाओं को समझेंगे, मानसूनी हवा क्या होती है, अल्नीनो क्या होता है, लानीनो क्या होता है। ये तो बड़े ही सर दुखाने वाले शब्द हैं यार, लोग निकल निकल जाते हैं पढ़ पढ़ के geography में, उनको अल्नीनो समझ में आता। मैं चार पांच नाम लिख रहा हूँ, बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है ये। अल्नीनो एक होता है, लानीनो एक होता है, इंडियन ओशन डाइपोल एक होता है, मेडेलियो जूलियन ऑसिलेशन एक होता है, सदर्न ऑसिलेशन एक होता है, वॉकर सेल एक शब्द होता है, जेट स्ट्रीम। जेट स्ट्रीम के तो नाम ही बहुत लोग कम सुनते हैं, जेट स्ट्रीम मगर वो बहुत जरूरी है। तो इन सभी जलवायु ऋतुओं का वितरण कहाँ कहाँ पर किस तरह का प्रभाव पड़ रहा है, बसंत ऋतु, शरद ऋतु, गर्मी का मौसम, सर्दी का मौसम, सबके बारे में जानेंगे। और ये जो शब्द कठिनाई है, ये सब बड़ा मजा आएगा। अल्नीनो लानीनो क्या होता है, इंडियन ओशन डाइपोल क्या होता है, मेडनो जूलियन ऑसिलेशन क्या होता है, सदर्न ऑसिलेशन क्या होता है, वॉकर सेल क्या है, जेट स्ट्रीम क्या है। जेट स्ट्रीम अमेरिका ने अपने जहाज भेजे तो वो आगे नहीं बढ़ रहे हैं, उनको लग रहा है 1945 के आसपास की बात कर रहा हूँ, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में जापान में अमेरिका ने जहाज छोड़े कि जाओ मार के आओ, वो आगे नहीं बढ़ रहे हैं, आधा घंटा से बैठे हुए एक ही जगह पे लगे हुए हैं। उनको सब सोच पड़ी यार विपरीत दिशा में एक बड़ी सी वायु चल रही है जिसके कारण हम आगे नहीं बढ़ पा रहे, तब से जेट स्ट्रीम कॉन्सेप्ट निकल के आ रहा है। सच वाले बात को। तो ये कहानी अपन को भारत के मानसून में चर्चा करनी है। वैसे ही मैंने अभी आपको बोला था कि इस पूरी geography में, फिजिकल geography के बाद में फिर तुमको मानव भूगोल में आर्थिक भूगोल को समझना पड़ेगा। आर्थिक भूगोल जिनमें से अपन को प्रमुख रूप से मानव आर्थिक गतिविधियां कर रहा है, उद्योग में, कृषि में, फलानी चीजों में, परिवहन में। इसके लिए आपको संसाधन, संसाधन जो हमारे लिए उपयोगी हैं, जो प्रकृति ने दिए, समझना पड़ेंगे। जैसे कि जल, वन, मृदा, मिट्टी कितने प्रकार की होती है, शेल और खनिज, अब समझना, चट्टान, चट्टान तीन प्रकार की, आग्नेय, अवसादी और कायांतरित। इन्हीं का अपरदन अपक्षय होता है तो बनती है मृदा, और मृदा डिपेंड करेगी किस पर, कृषि पर, और कृषि दूसरा पोर्शन आगे आएगा। इसी शेल में होते हैं खनिज, और खनिज डिपेंड करते हैं उद्योग को। जिस जगह पर खनिजों की मात्रा अधिक होगी वहां पर उद्योग अधिक होगा। इंटरलिंकेशन देख पा रहे होगे आप, ठीक है। जहां पर जल अच्छा होगा वहां पर वनस्पति अच्छी होगी, वहां पर वनस्पति अच्छी होगी तो वहां पर बाकी का विकास भी ठीक ठीक मात्रा होगा, पर्यावरणीय विकास ठीक ठीक मात्रा में होगा। तो अपन को किसके बारे में समझना है, ये एक, एक पोर्शन है जो तुम्हारे prelims में बहुत जनरली पूछा जा रहा है। prelims में इसको अपन नजरअंदाज नहीं कर सकते। इस बार ही prelims में क्वेश्चन पूछे गए हैं, जनसंख्या वृद्धि दर किसके अंदर में साक्षरता दर अधिक है, साक्षरता दर कहाँ कहाँ पर कम है, जन घनत्व क्या होता है, जनसंख्या वृद्धि क्या हो रही है, लिंग अनुपात क्या होता है, प्रवासन की समस्या क्या होती है। ये एक तरह का क्वेश्चन है, इसको मानव भूगोल के अंदर में रखते हैं अपन, मानव भूगोल के अंदर में ही रखा जाता है। मानव के बारे में जानकारी सेंसस सेंसस निकाला जा रहा है, तो कोई ये फैक्चुअल पॉइंट है। इसमें mains के क्वेश्चंस तो हो सकते हैं कि आ जाए, परंतु ये फैक्चुअल जानकारी कुछ मात्रा में ज्यादा है, ये आपको prelims में ध्यान रखना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो एक ही मेरे पास में स्लाइड ही बनी हुई है, तो अपन एक ही स्लाइड के माध्यम से समझ लेंगे इसको कहानी को क्या है मामला, ठीक है। अगर आगे बात करें तो ये प्रत्यक्षतः geography का तो नहीं है, इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं जनरली, परंतु क्योंकि शब्द आया है उद्योग, और उद्योग को पढ़ाना मेरी जिम्मेदारी है। उद्योग, उद्योग को प्रभावित करने वाले कारक, जैसे कि क्या प्रभावित करते हैं, जनसंख्या प्रभावित कर सकती है, वहां का स्थलाकृति क्या है, वहां पर पानी है या नहीं है, या वहां पर क्या सरकार की नीतियां कैसी हैं, क्या वहां पर खनिज पाए जा रहे हैं कि नहीं पाए जा रहे हैं, किस प्रकार का खनिज पाया जा रहा है, ये सारी चीज उद्योग को प्रभावित करती है। तो उसमें से एक शब्द है खाद्य प्रसंस्करण। खाद्य प्रसंस्करण मतलब क्या, एक लाइन में आंसर बताऊं, अभी मैं पढ़ा नहीं रहा हूं। टमाटर से टमाटो केचप बनाना, बच्चों को टमाटर की चटनी नहीं पसंद, उनको टमाटर केचप पसंद है, जो पसंद है वो दे दो। टमाटर के भाव, खैर टमाटर के भाव भी बहुत बड़े बड़े हैं, बहुत बड़े हुए हैं भैया। टमाटर के जितने दाम जनरल होते हैं उससे ज्यादा दाम किसके होते हैं, टमाटो केचप के। तो जो, जो मूल्य परिवर्धन हो गया उस कहानी का नाम है खाद्य प्रसंस्करण। तो कैसे मामला होगा जरा जानकारी लेंगे अपन वाली जगह पे। अब पेपर सेकंड में जब तुम आओगे खंड बा में, तो वहां पर एक शब्द है अर्थशास्त्र और समाजशास्त्र, ये दोनों मैं नहीं पढ़ाता हूँ, अर्थशास्त्र समाजशास्त्र मेरा इनसे लेना देना नहीं दूर दूर तक। परंतु अर्थशास्त्र में एक शब्द निकल के आता है भारत में कृषि उद्योग। ये दो सेगमेंट है जिसका नाम बार बार मैं ले रहा हूं कि भूगोल में कृषि ही तो सब कुछ है मामला, उद्योग भूगोल पर ही तो निर्धारित हो रहा है कि खनिज ही निर्धारित करते हैं तुम्हारे औद्योगिक गतिविधियों को, औद्योगिक क्षेत्रों को। तो ये दोनों पोर्शन का वो पोर्शन जो कि geography की दृष्टि से जरूरी है वो मेरे को लेना पड़ेगा, मैं इसको छोड़ नहीं सकता भाई। इकोनॉमिक्स वाले सर आपको पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे, परंतु ये मेरी भी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि मैं तुमको पढ़ाऊं। मंजिल जो नया बैच स्टार्ट हो रहा है सोलह अगस्त से, ठीक है। तो ये सेकंड यूनिट, सेकंड यूनिट क्या बोल रहा हूँ, पेपर सेकंड का खंडवा वाला पोर्शन मैं आपको पढ़ाऊंगा geography के अंदर में ही। अब लास्ट बात आ जाते हैं, ये भी थोड़ा जरूरी है कि जब तुम बात करोगे पेपर थर्ड में, जीएस पेपर थर्ड में, तो ये पेपर थर्ड तो प्रमुख रूप से विज्ञान और प्रौद्योगिकी का है, परंतु इसमें कई सारी यूनिट है। जरा दसवीं यूनिट पे नजर मारो, बड़ा बड़ी शानदार यूनिट है। फिजिकल geography के भी फिजिकल में चले गई भैया, ये बहुत ज्यादा क्षेत्र डेप्थ में चले गई। इसमें जियोलॉजी आएगी, भूगर्भ शास्त्र आएगा, पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे होती है। चार दशमलव छह साल पहले पृथ्वी का हैप्पी टू you हुआ था। पृथ्वी का हैप्पी टू you चार दशमलव मतलब लगभग आज से साढ़े चार सौ करोड़ साल पहले की कहानी है। तो पृथ्वी क्यों उत्पन्न हो गई, किसने बना दी? क्योंकि अभी तो अलग-अलग लोग अलग-अलग कहानी बोलते हैं। अपन जरा जानकारी लेंगे कि कांट और लाप्लास क्या बोल रहे हैं या बाकी कौन वैज्ञानिक क्या बोल रहा है। अगर पृथ्वी की उत्पत्ति हो गई तो पृथ्वी के अंदर पे कई सारी परतें पाई जा रही हैं, जिसको मैं बोल रहा हूँ ना भूपरपट्टी, मेंटल कोर। जरा ध्यान से देखो, ये वाला सबसे ऊपर वाला मामला जिसमें हम लोग रहते हैं, क्रस्ट होती है, अंदर वाला पोर्शन है मेंटल का, सबसे अंदर है उसको बहुत में बोलते हैं कोर। तापमान बहुत अधिक है यहाँ का, तापमान बहुत अधिक है, और यहाँ पर निकिल और आयरन जैसे भारी तत्व पाए जा रहे हैं, इसको नीफे भी बोलते हैं। क्या मामला हो रहा है? और वही कहानी स्थल मंडल और जलमंडल। अच्छा, इन्हीं बात को तोड़ तोड़ के अपन को अलग पढ़ना, अलग अलग नहीं पढ़ना कि सर अब स्थल मंडल, अरे पढ़, और क्या पढ़ रहे थे, पर्वत पठार मैदान क्या है, स्थल मंडल, नदी जलमंडल, नदी सब किसमें आएगी, जलमंडल में आएगी। क्लैरिटी इस जगह पे। शब्द आप यहाँ पर है भूवैज्ञानिक समय सारणी। तुम इतिहास पढ़ते हो, तुमने एक शब्द सुना होगा प्राचीन काल, मध्यकाल, आधुनिक काल, सुना ही नहीं सुना? अकबर आया तो अकबर मध्यकाल की कहानी, परंतु मैं तुमको बोलूं सिंधु घाटी सभ्यता आज से साढ़े तीन चार हजार साल पुरानी कहानी, मगर पृथ्वी के लिए कहा जा रहा है कि ये लगभग साढ़े चार सौ करोड़ साल पहले बनी, फोर पॉइंट सिक्स बिलियन ईयर पहले बनी। तो क्या तुम इसको प्राचीन मध्य आधुनिक में बांट दोगे क्या कि नहीं नहीं सर ईसा मसीह के पैदा होने कितने पहले ईसा, अरे कौन कौन साढ़े चार सौ करोड़ साल की आपको इतिहास याद रखना है, तो हमको एक नया स्केल बनाना पड़ेगा, सारी कहानी नए सिरे से स्टार्ट करना पड़ेगी। उसके लिए शब्द आता है भूवैज्ञानिक समय सारणी, जियोलॉजिकल टाइम स्केल। जैसे कि मैंने आपको महादेव विस्थापन सिद्धांत बोला तो मैं शब्द बोलूंगा कार्बन। अच्छा, तुमने एक मूवी देखी है डायनासोर वाली, बताओ जरा गेस करके, जुरासिक पार्क। जुरासिक का मतलब क्या है? जुरासिक तरह के टाइम पीरियड को दर्शा रहा है। जुरासिक भूवैज्ञानिक समय सारणी में पाया जाने वाला एक शब्द है। ट्रियासिक, जुरासिक, कार्बोनिफेरस, क्रेटेशियस, शब्द कहां पर पढ़ेंगे अपन इस वाली जगह पे। और अंतिम जगह पर तुम जब शब्द देख रहे हो उसका नाम है शेल। मैं फिर बोल रहा हूं, सिलेबस को जब भी देखो तो हमको ऐसा नहीं करना कि पहले भी तो सर चट्टान लिखी थी हम वापस पढ़ ले क्या, नहीं, इंटीग्रेशन को समझिएगा। चट्टान को समझ लिया आपने, धारवाड़ क्रम की चट्टान, आग्नेय अवसादी चट्टान, मेटामॉर्फिक रॉक समझ ली, तो आपको मृदा समझ में आ जाएगी, सॉइल, सॉइल समझ में आ गई तो कृषि समझ में आ जाएगी, कृषि को समझ लोगे तुमको व्यापार समझ में जाएगा, उद्योग समझ में जाएंगे। जो तुम्हारा शब्द लिखा हुआ ना, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग, तो आज की पूरे डिस्कशन का जो मेन जिस्ट जो मेरे द्वारा बताया जा रहा है वो ये है कि जिसने भी किसी भी विषय के, किसी भी सब्जेक्ट के इंटीग्रेशन को समझ लिया कि हर यूनिट किसी ना किसी यूनिट से इंटरलिंक्ड है या एक विषय किसी और विषय से इंटरलिंक्ड है। एग्जाम्पल के लिए भी मैंने अर्थव्यवस्था का मामला उठाया था, उद्योग पर्टिकुलर आप इकोनॉमिक्स पढ़ोगे, परंतु बिना geography को समझे इकोनॉमिक्स का उद्योग वाला पोर्शन, एग्रीकल्चर वाला पोर्शन समझने में पॉसिबिलिटी है नहीं है। तो आज ही क्लास का मेन उद्देश्य है कि आप सिलेबस को और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को दोनों को ध्यान से देखोगे तो आपकी समझ बेहतर विकसित होगी किसी आ, उस व्यक्ति की तुलना में जो कि डायरेक्ट पढ़ना स्टार्ट कर दे रहा है। और जितनी अच्छी समझ होगी, जितनी अच्छी दिशा होगी, उतनी अच्छी दशा होगी। बोलते हैं ना अपन, जितनी अच्छी डायरेक्शन होगी उतनी अच्छी आपकी दशा होने वाली है। तो नमस्कार, फिर से लास्ट बार इंफॉर्मेशन दे देता हूँ कि ये जो सारा सिलेबस मेरे द्वारा बताया गया था या बाकी फैकल्टी जो आपको सिलेबस बताएंगी, कौटिल्य एकेडमी 16 अगस्त से एक नया ऑनलाइन बैच, मंजिल स्पेशल ऑनलाइन बैच स्टार्ट कर रहा है। आ, तो जल्दी से सारे लोग ज्वाइन करिएगा। Android Application को इंस्टॉल कर लीजिए अपनी तरफ में, और कुछ भी अगर समस्या लग रही है तो कॉल करके बात कर सकते हैं ताकि अपन जल्दी से जुड़ पाएंगे। उसमें लाइव सेशंस भी होंगे, कुछ आपको टेस्ट सीरीज फ्री में उपलब्ध कराई जाएंगी। आज के लिए इतना ही, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।